हाय फ्रेंड्स, मैं आरती CAREER GUIDANCE में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का जो VIDEO है ये OLD QUESTION PAPER है आपका, और अगर हम सब्जेक्ट की बात करें तो ये है मॉडर्न इंडिया, ठीक है, हिस्ट्री EHI-01, ओके। चलिए इसमें OLD QUESTION PAPER देख लेते हैं, क्योंकि अगर आप EXAM दे रहे हैं और आपको OLD QUESTION PAPER मिल जाए तो एक बेस होता है, एक आधार होता है क्वेश्चन को जानने का, पेपर पैटर्न को जानने का कि किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। और मैं यहाँ पे दो QUESTION PAPER आपके लिए लेके आई हूँ, 2018 का आप देख रहे हैं और 2014 का भी मैं पेपर आपके लिए लेके आई हूँ, 14 और 18 दोनों का। चलिए देखते हैं कौन से क्वेश्चन ऐसे हैं जो रिपीट हुए हैं बार बार, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे आपका जो ये पेपर होता है वो आपका 100 नंबर का होता है, 3 आवर्स का है, सिक्स और वन जो है इंग्लिश हिंदी दोनों में है, ठीक है। तो ये, ये इंग्लिश में दिया हुआ है। चलिए आइए हम लोग निकल लेते हैं जल्दी से हिंदी में, ओके। तो ये आपका आ गया यहाँ पे हिंदी, ठीक है। अब यहाँ पे देख लेते हैं क्वेश्चन जल्दी जल्दी से कि कौन कौन से हैं, ठीक है ना। देखिए यहीं पे बता दिया है, खंड ए सेक्शन ए में आपको 2 क्वेश्चन करने हैं, फिफ-, आ, 500 वर्ड्स में लिखने हैं। और सेक्शन जो बी होगा खंड, अ, 2 में आपको 4 क्वेश्चन करने हैं, 250 वर्ड्स में करने हैं। और जो सेक्शन सी होगा उसमें, अ, 2 संक्षिप्त टिप्पणियां लिखनी है 100 शब्दों में, ओके। देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारणों की विवेचना कीजिए। और जस्ट आज मैंने VIDEO डाला और मैंने आपको बताया भी है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह वेरी इंपॉर्टेंट है, इसके कारणों की विवेचना करना या फिर इसकी असफलता के, कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति क्यों असफल हुई, ये दो क्वेश्चन जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके हैं, ठीक है ना। फिर जो 20 मार्क्स का है। दूसरा क्वेश्चन है उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारतीय कृषि की क्या दशा थी। वैसे हम लोग क्वेश्चन पैटर्न थोड़ा गलत मैंने ले लिया है, पहले चलते हैं आपका 2014 में, ओके, ताकि समझ में आए कि कौन से क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, ठीक है ना। तो देखिए 2014 में है, ये आपका आधुनिक भारत का है। चलिए देख लेते हैं, सब चीज़ वैसे ही है, जो आपका इंस्ट्रक्शन है सेम वैसा ही है, सिर्फ इसमें क्वेश्चन देख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है कि अठारह सौ अंठावन के बाद भारत में, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन में क्रांति हुई तो उसके बाद एक साल बाद अंठावन में भारत में अंग्रेजी यानी ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रशासनिक व्यवस्था में किए गए परिवर्तनों की चर्चा करना है। और जो मैंने आज VIDEO बनाया उसमें मैंने आपको प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में बताया भी है आपको, ठीक है ना। और इसी तरह से 19वीं शताब्दी के भारत में सामाजिक सुधारों की प्रमुख प्रवृत्तियों का विश्लेषण करना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये फर्स्ट और सेकंड लेसन में है, इसका VIDEO ऑलरेडी अपलोड है, प्लीज वॉच कर लीजिएगा। भारत में 1920 और 1930 के दशकों में हुए किसान आंदोलनों पर एक टिप्पणी लिखना है, ओके। और नेक्स्ट क्वेश्चन है सविनय अवज्ञा आंदोलन के विभिन्न चरणों का वर्णन कीजिए कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के कौन-कौन से चरण हैं, इसका भी VIDEO ऑलरेडी अपलोड है। सेक्शन बी में आते हैं, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के महत्व की चर्चा करना है। अब देखिए हमने फ़र्स्ट अठारह में देखा था, उसमें कारण पूछा था और इसमें अठारह सत्तावन के विद्रोह की महत्व की चर्चा पूछा है। अठारह सौ सत्तावन के बाद हुए जन आंदोलन की विशेषताओं का विश्लेषण करना है, यानी अठारह सौ सत्तावन वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इसे देखिए दो क्वेश्चन आपके इसमें आ गए हैं। बंगाल में स्वदेशी आंदोलन पर एक टिप्पणी लिखिए। गांधीवाद विचारधारा के महत्वपूर्ण पहलुओं की चर्चा कीजिए। उन कारणों की व्याख्या कीजिए जिन्होंने अकाली आंदोलन को जन्म दिया। दस नंबर का क्वेश्चन, दक्षिण भारत में गैर ब्राह्मण आंदोलन की चर्चा कीजिए। सभी अभी आगे चल के आएँगे, अभी तो आपका लेसन हम स्टार्ट किया है हमने। किस प्रकार मुस्लिम लीग, कांग्रेस और अंग्रेजी सरकार भारत के विभाजन के लिए उत्तरदायी थे? स्वतंत्रता के बाद भारत की विदेश नीति की मूल विशेषताओं पर आपको चर्चा करना है, ठीक है। सेक्शन थ्री में आ जाते हैं। इन्हें दो पर आपको टिप्पणी करनी है, लिखनी है, संक्षिप्त सौ शब्दों में लिखनी है, छह नंबर के होंगे। चंपारण सत्याग्रह, लखनऊ समझौता, कांग्रेस समाजवादी दल, आजाद हिंद फौज। बहुत इजी जिसमें दिए चंपारण, लखनऊ, आजाद हिंद फौज तो बहुत ही इजी है। अब चल लेते हैं बल्कि दूसरे में, एटीन वाले में कौन से क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। देखिए अठारह सत्तावन के उसमें महत्व पूछा था, इसमें विद्रोह पूछ दिया, मतलब क्वेश्चन अठारह सत्तावन लेसन आपको बिल्कुल पढ़ लेना है, विशेषताएं, महत्व, विवेचना सभी चीजें आपको पढ़नी है, इसे नहीं छोड़ना है, ठीक है। फिर उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारतीय कृषि की क्या दशा थी, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद कृषि में उत्पादन में बढ़ोतरी के लिए क्या कदम उठाए गए थे, ये आपको यहाँ पे करना है। यहाँ पे उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद कृषि उत्पादन में बढ़ोतरी के लिए ऑलरेडी वीडियो अपलोड है, इसमें आपको पंचवर्षीय योजनाएं आ जाएंगी, ठीक है ना। आज़ादी के बाद में कृषि के लिए हरित क्रांति, पंचवर्षीय योजनाएं जो ये लागू की गई थी, ठीक है। असहयोग आंदोलन पर एक टिप्पणी लिखी है, देखिए यहाँ पे भी आ गया, उस वाले में भी असहयोग आंदोलन था। उन्नीसवीं शताब्दी के भारत में राष्ट्रीय चेतना के उदय पर चर्चा की थी, इसका भी वीडियो अवेलेबल है, अभी मैंने इसको डाला है, ठीक। ओके, अब सेक्शन आपका है बी, आजाद हिंद फौज पर एक टिप्पणी लिखी है। देखिए यहाँ पे बारह नंबर में टिप्पणी लिखने को आजाद हिंद फौज पर दे दिया, और जबकि उस वाले पेपर में हमने देखा था कि उसमें टिप्पणी में दिया था जो कि छह नंबर का था आजाद हिंद फौज पे। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपका है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और भारतीय पूंजीपति वर्ग के बीच के संबंधों का विश्लेषण कीजिए, जो आगे चल के हम पढ़ेंगे। समाजवाद से आप क्या समझते हैं, आरंभिक समाजवादी चिंतक कौन थे, आरंभिक सिख सुधार आंदोलनों की विवेचना कीजिए। समाजवाद से उधर भी एक क्वेश्चन आया था, ठीक है। द्वितीय विश्व युद्ध की उत्पत्ति की विवेचना कीजिए। भारतीय समाज में संप्रदायवाद के उदय की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। सविनय अवज्ञा आंदोलन के विभिन्न चरणों का वर्णन कीजिए, ये क्वेश्चन भी आया था उधर, सविनय अवज्ञा आंदोलन के विभिन्न चरणों का वर्णन कीजिए। तीन या चार क्वेश्चन अभी जो है वो रिपीट हो चुके हैं। भारत में जनतांत्रिक विचारों के विकास पर एक टिप्पणी लिखना है, ओके। निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर लगभग सौ शब्दों पर लिखना है टिप्पणी। होम रूल लीग, धन की निकासी, संथाल विद्रोह, बंकिम चंद्र। होम रूल लीग और धन की निकासी, ड्रोन थ्योरी जिसे बोलते हैं वो ये आपकी है, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे ये हुआ, चलिए एक क्वेश्चन और मैं ले लेती हूँ, वो 2016 का, 2016 का 2018 से कंपेयर करते हैं, ठीक है ना, और फिर देखते हैं कि क्या सिमिलरिटीज इनमें है।
तो फ्रेंड्स चलिए अब यहाँ पे देख लेते हैं 2016 का भी मैंने एक पेपर ले लिया, दिसंबर में जो एग्ज़ाम हुए थे। अब 2016 से 2018 को कंपेयर करते हैं, 14 से 18 तो बहुत लंबा गैप है, लेकिन जनरली जो पेपर होते हैं वो दो या तीन साल के अंतराल के पेपर में बनाए जाते हैं, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं, इंस्ट्रक्शन आपके वही हैं जो पहले थे। क्वेश्चन देख लेते हैं, ये आपका इंग्लिश वाला सेक्शन है, जिसको इंग्लिश की ज़रूरत है इंग्लिश देख लेंगे, इसी में है। और हम लोग चल लेते हैं जल्दी से हिंदी वाले में, ओके। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं आधुनिक भारत, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि अठारह के विद्रोह के कारण और उसके प्रभाव का विश्लेषण कीजिए कि अठारह में विद्रोह जो हुआ था उसके कारण क्या थे और उसका फिर प्रभाव क्या पड़ा। आज ही मैंने वीडियो बनाया, प्लीज़ आप वॉच कर लीजिएगा इसे, ठीक है ना, वेरी इंपॉर्टेंट है। रूसी क्रांति के कारण और उसके प्रकृति का वर्णन कीजिए। देखिए कि नया क्वेश्चन यहाँ पे आ गया है अठारह में, सॉरी सोलह में, रूसी क्रांति, लेकिन सिर्फ एक बार ही आया, सोलह चौदह में भी नहीं आया और ना ही अठारह में आया, ठीक है ना। लेकिन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, अभी मैं पढ़ाऊंगी इसे, ये आगे चल के क्वेश्चन है। नरमपंथी और गर्मपंथियों के बीच संघर्ष के मुद्दों की चर्चा करना है। सूरत में 1907 में कांग्रेस के विभाजन में इसकी क्या भूमिका थी, ये भी आपको लिखना है, ये भी न्यू क्वेश्चन है। अकाली आंदोलन के उदय के कारणों का मूल्यांकन कीजिए। टिप्पणी में अकाली आंदोलन था आपका, ये देख लीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से किस प्रकार जुड़ा अकाली आंदोलन। चलिए सेक्शन जो है बी देख लेते हैं। आरंभिक राष्ट्रवादी नेताओं ने उपनिवेशवाद का अवलोकन किस प्रकार किया, बिल्कुल अलग हटके क्वेश्चन है ये आपका। उपनिवेशवाद का अवलोकन किस प्रकार किया आरंभिक राष्ट्रवादी नेताओं ने। संप्रदायवाद शब्द की व्याख्या करना है। बीसवीं शताब्दी के आरंभ में इसके विकास पर प्रकाश डालिए। भारतीय पूंजीपति वर्ग के उत्थान के कारणों की विवेचना कीजिए और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से इसके संबंधों की चर्चा करना है। साइमन कमीशन पर एक टिप्पणी लिखिए। उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ चौंसठ के दौरान भारतीय विदेश नीति की प्रकृति का मूल्यांकन करना है। सामाजिक विषमता के विरुद्ध ईवी रामास्वामी नायकर की भूमिका की विवेचना करना। बहुत टफ और हटके ये बिल्कुल पेपर है आपका दो हज़ार सोलह का। 1920 और 1930 के दशकों में औपनिवेशिक शासन के खिलाफ भारत में किसान आंदोलनों का परीक्षण करना है आपको, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और 1937 के चुनावों के बाद कांग्रेस की सरकारों यानी मंत्रिमंडलों के कार्य का मूल्यांकन करना है आपको, ओके। और ये जितने क्वेश्चन है इसके बाद इसमें 2016 के क्वेश्चन है, 2018 में ये रिपीट नहीं हुआ, एक ही दो क्वेश्चन स्वतंत्रता संग्राम के हैं, वरना कोई क्वेश्चन रिपीट नहीं हुआ है। अगर रिपीट हुआ है तो आपका खंड जो सी है टिप्पणी लिखने के लिए होम रूल लीग, ये भी बार बार आया है सभी टिप्पणियों में या तो क्वेश्चन में आया है। उन्नीस सौ उन्नीस के संवैधानिक सुधार क्या है, रोलट सत्याग्रह क्या है, संथाल विद्रोह देखिए दूसरी बार आ गया है, ठीक है ना। तो कुछ ऐसी चीजें हैं आंदोलन विद्रोह से संबंधित जो आपको पढ़ना जरूरी है, ठीक है। तो ये था ओल्ड क्वेश्चन पेपर और जो हमने 2014, 2016, 2018 के लिए है। 2016 का पेपर बिल्कुल हट के है, कुछ ही क्वेश्चंस रिपीट हुए हैं, लेकिन 2014, 2018, 2014, 2018 के जो पेपर हैं वो बिल्कुल अब मैच कर रहे हैं, यानी कि आप कह सकते हैं कि 2018 के पेपर को आप बिल्कुल प्रैक्टिस कर लीजिए, पढ़ लीजिए, ठीक है। तो ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कोई क्वेरी हो तो कमेंट्स कर सकते हैं और इसका पीडीएफ है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगी, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।